गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। साधना की असफलता के क्या कारण होते हैं? साधना हमारी असफल क्यों होती है? आइए जानते हैं। किसी भी कार्य में सफलता पाने के लिए जो मंजिल तय करनी पड़ती है, उसे साधना कहा जाता है। इस साधना में यदि विघ्न बाधाएँ उपस्थित हो जाएँ तो प्रायः मंजिल बीच ही में अधूरी छूट जाती है। जीवन का भौतिक पहलू हो या आध्यात्मिक, बाधाएँ हर जगह आती हैं। सांसारिक कार्यों में सफलता पाने के इच्छुक व्यक्ति आने वाली बाधाओं जैसे आर्थिक, तकनीकी या कंपटीशन हो, इन बाधाओं से छुटकारा पाने का मार्ग पहले से ही सोच लेते हैं अथवा उनका सामना करने के लिए कमर कसकर तैयार हो जाते हैं। अध्यात्म मार्ग में भी बाधाएँ कम नहीं होती। आध्यात्मिक एवं सांसारिक उपलब्धियों की बाधाओं में अंतर सिर्फ़ इतना होता है कि भौतिक प्रगति के मार्ग में बाहरी विघ्न बाधाएँ अधिक होती हैं, जबकि आत्म की क्षेत्र में मनुष्य की बाधाएँ आंतरिक होती हैं। आत्मिक मार्ग के प्रत्येक पथिक को महान कार्यों, ईश्वर प्राप्ति आदि के मार्ग में आने वाली प्रमुख बाधाओं से परिचित होना आवश्यक है। साधक यदि बीमार रहता हो तो उसके लिए नियमित रूप से साधना, उपासना, स्वाध्याय, सत्संग का लाभ उठा पाना कठिन होता है। तामसी एवं असंयम पूर्ण भोजन से चित्त में चंचलता तथा दोषपूर्ण विचार उत्पन्न होते हैं, जिससे चिंतन विकृत हो जाता है। इसलिए साधना काल में साधक को सात्विक, पौष्टिक तथा प्राकृतिक रसों से परिपूर्ण सादा आहार ही ग्रहण करना चाहिए। बड़े और महान कार्य समय एवं श्रम साध्य होते हैं। इसमें शंका, आशंका करने वालों को सफलता नहीं मिलती। इसके लिए दृढ़ विश्वासी संकल्प के धनी व्यक्ति ही सफल हो पाते हैं। बार बार संदेह किसी भी कार्य को असफल कर सकता है। गुरु बनाते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि वो उस विषय विशेष का पूर्ण ज्ञाता है या नहीं। अनभिज्ञ, अल्पज्ञ व्यक्ति को अपना गुरु या मार्गदर्शक बनाना अनुचित है। सच्चे साधक को प्रसिद्धि के विपरीत ठोस कार्यों द्वारा साधना को महत्व देना चाहिए। पूर्ण सफलता मिल जाने पर यश छाया के रूप में पीछे पीछे दौड़ने लगती है।
किसी भी कार्य को ठीक एक ही समय पर नियम पूर्वक करते रहने से उस कार्य की आदत बन जाती है। नियमितता के अभाव में कोई भी साधना सफल नहीं होती। कुतर्कों को त्याग कर साधक को आत्मा की आवाज़ सुनना और उसका अनुसरण करना चाहिए, क्योंकि सामाजिक रीति रिवाज, मर्यादा, धर्म, ईश्वर, अस्तित्व, ये सब विषय ऐसे हैं जिन्हें तर्क द्वारा हल नहीं किया जा सकता। आलस्य एक भयंकर बीमारी के समान है। आलस्य के वशीभूत होकर मनुष्य अपनी कार्य कुशलता को ही खो डालता है। आलस्यवश कार्य न करना तो पतन पराभव का कारण ही बनता है। अध्यात्म मार्ग के पथिक को बुरे कर्म, बुरे विचारों वाले लोगों से दूर ही रहना चाहिए, अन्यथा किसी न किसी रूप में उसके विचार आप पर प्रभावी हो जाएंगे। दूसरों के दोषों को देखने में अपनी शक्ति खर्च ना करें। आपके अंतःकरण में लगी अचेतन की फिल्म भी दूसरों के दुर्गुणों को अपने अंदर आत्मसात कर लेती है। हम सभी सत्य की खोज में दौड़ रहे हैं, कोई भी पूर्ण सत्य को प्राप्त नहीं कर सका। ये मानकर दूसरों के धर्म, उनकी मान्यताओं के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाएं। कट्टरता की संकीर्णता साधना मार्ग का सबसे बड़ा अवगुण है। इन सारी बातों पर यदि आप ध्यान देंगे तो आपकी साधना सफल अवश्य होगी। आज के लिए इतना ही।